Hello everyone, welcome back to online study zone. इस Video में हम लेकर आए हैं पूरे एक साल का जो आप ये बुक देख रहे हैं Current Affairs है, जो कि किरण पब्लिकेशंस के द्वारा ये रिलीज़ किया गया। तो इसका हम लोगों ने ऑलरेडी चार Video देखा था, जिसमें हम लोगों ने राष्ट्रीय घटना, अंतर्राष्ट्रीय घटना, आर्थिक, साथ ही साथ हम लोगों ने एक और Video डाला था जिसमें प्रसिद्ध व्यक्ति, सम्मान, स्थल, पुरस्कार, ये सभी चीज़ों को कवर किया गया था। तो कुल मिलाकर चार Video ऑलरेडी अपलोडेड है और ये आज हम इस Video में देखेंगे विज्ञान और प्रौद्योगिकी से संबंधित जो भी एमसीक्यू दिया गया, करीब इसमें 50 एमसीक्यू दिया गया। तो काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है। एंड तक इस Video के साथ बने रहिए और बाकी के Video को नहीं देखा है तो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, प्लेलिस्ट बन चुका है, आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल रहने वाला है। तो चलिए इस Video को शुरू करते हैं और Video कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किस संगठन ने कोविड नाइन्टीन वेरिएंट B dot one dot one five two nine को चिंताजनक रूप से नामित किया? सही आंसर बनता है ऑप्शन बी, विश्व स्वास्थ्य संगठन। सेकंड क्वेश्चन है, किस देश की इंडियाना यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने अध्ययन में पता लगाया है कि ब्लड टेस्ट के जरिए मेंटल हेल्थ और डिप्रेशन का कारण का इलाज का पता लगाया जा सकता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बन जाएगा अमेरिका। ठीक है, अमेरिका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, नासा ने किस क्षुद्रग्रह का अध्ययन करने के लिए लूसी अंतरिक्ष यान भेजने की घोषणा की है? लूसी अंतरिक्ष यान भेजने की घोषणा की है। Right answer will be option D, यानी कि ट्रोजन। ठीक है, ट्रोजन कह सकते हैं, ट्रोजन क्षुद्रग्रह का अध्ययन करने के लिए भेजने की घोषणा की है। नेक्स्ट वन, किस देश ने पहली बार परमाणु पनडुब्बी से हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया? रूस बिल्कुल सही आंसर है। किस देश ने दुनिया की पहली स्वचालित चालक रहित, ठीक है, स्वचालक, हाँ, स्वचालित चालक रहित ट्रेन का अनावरण किया, जिसे पारंपरिक ट्रेन की तुलना में अधिक समय की पाबंदी और ऊर्जा कुशल के रूप में बिल किया गया? तो सही आंसर बनता है Germany. C will be right answer, Germany. Next question बनता है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा अनुशंसित प्रथम मलेरिया टीके का नाम क्या है? प्रथम मलेरिया टीके का नाम क्या है? Option C R T S S, या फिर इसका नाम रखा गया मस्क्यूरिस, ये ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, किस आईआईटी के वैज्ञानिकों और दिल्ली विश्वविद्यालय के फैकल्टी ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़ ने एक जीवित पौधे आधारित वायु शोधन यूब्रीथ लाइफ विकसित किया है, जो कि इंडोर स्थानों में वायु शोधन प्रक्रिया को बढ़ाता है? ऑप्शन डी होगा करेक्ट आंसर, आईआईटी रोपड़ और आईआईटी कानपुर। ठीक है, आईआईटी रोपड़ और आईआईटी कानपुर। नेक्स्ट वन कह रहा है कि भारत का पहला उपग्रह और परमाणु मिसाइल ट्रैकिंग नौसेना जहाज का क्या नाम है? क्या नाम है? तो इसका नाम है आईएनएस ध्रुव। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसने लिक्विड सॉलिड इंटरफेस ट्राइबॉइली, ट्राइबो इलेक्ट्रिक नैनो जनरेटर नामक ऐसा उपकरण विकसित किया है जो कि पानी की बूंदों के माध्यम से बिजली उत्पन्न कर सकता है। पानी की बूंदों के माध्यम से बिजली उत्पन्न कर सकता है। तो यहाँ पे सही आंसर हमारा बन जाता है आईआईटी दिल्ली। ठीक है, आईआईटी दिल्ली इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से किस आईआईटी ने भारत की पहली rapid electronic COVID nineteen RNA test kit विकसित की है जो कि घर पर स्व परीक्षण की अनुमति देती है, जिसे कोविहोम कहा जाता है, कोविहोम के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पे सही आंसर बनेगा ऑप्शन बी, यानी कि भारतीय प्रौद्योगिकी संस्था हैदराबाद ने इसको विकसित किया, राइट, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन की निम्नलिखित में से किस संगठन ने हिंदुस्तान 228 नामक नागरिक विमान बनाने के लिए सफलतापूर्वक जर-, जमीनी परीक्षण किया? सफलतापूर्वक जमीनी परीक्षण किया किसने? Hindustan aeronautics limited, option D को टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन, किस आईआईटी ने नियोबोल्ट नामक भारत का पहला स्वदेशी मोटर चलित व्हीलचेयर का व्हीलचेयर वाहन विकसित किया जिसका प्रयोग न केवल सड़कों पर बल्कि असमान इलाकों में भी किया जा सकता है? किसने विकसित किया? तो IIT Madras, IIT Madras. Next one, Tiruchirappalli, Tiruchirappalli स्थित ऑर्डिनेंस फैक्ट्री ने निगरानी बढ़ाने के लिए भारतीय नौसेना और भारतीय तटरक्षक बल को स्थानीय रूप से असेंबल की गई 12.7 एम एम स्थिर रिमोट कंट्रोल गन प्रणाली सौंपी गई। इस हथियार को किस देश के सहयोग से प्रौद्योगिकी हस्तांतरण पहल के माध्यम से असेंबल किया गया? देखिए इस प्रश्न का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, इजराइल। इजराइल यहाँ पे करेक्ट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट वन है कि निम्नलिखित में से किस संस्था ने अपनी तरह का पहला ऑक्सीजन राशनिंग उपकरण विकसित किया है जिसका नाम क्या रखा गया? A M L I X रखा गया। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बन जाता है option A, I I T Ropar. I I T Ropar बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट वन देखिए, किस देश ने surface to air missile anti ballistic missile S five hundred प्रणाली सफल परीक्षण किया? एस फाइव हंड्रेड प्रणाली को सफल परीक्षण किसने किया? तो अमेरिका यहाँ पे करेक्ट होगा। डब्ल्यू एच ओ द्वारा भारत में सबसे पहले पहचाने जाने वाले कोरोना वेरि-, कोरोना वायरस वेरिएंट को नया नाम दिया गया। इसका नया नाम क्या दिया गया? कप्पा और डेल्टा, कप्पा और डेल्टा, राइट। अगला प्रश्न, भारत का पहला स्वदेशी तापमान, आ, डेटा लॉकर एम्बीटैग किसने विकसित किया? एम्बीटैग को किसने विकसित किया? यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, आईआईटी रोपड़ ने। निम्नलिखित में से किस संगठन ने दुनिया भर के किसानों के लिए दुनिया का पहला नैनो यूरिया, आ, लिक्विड पेश पेश किया है? Nano urea, you, sorry, nano urea liquid को पेश किया। सही आंसर बन जाता है ऑप्शन डी, इफ्को। इफ्को यहाँ पे करेक्ट आंसर है।
अगला प्रश्न देखिए, कह रहे हैं कि किस देश ने एक हवाई उच्च शक्ति वाले लेज़र का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है जो कि हवा में ड्रोन को मार गिरा सकता है? हवा में ड्रोन को मार गिरा सकता है। सही आंसर इजराइल यहाँ पे करेक्ट होगा, इजराइल। पिनाका रॉकेट सिस्टम का उन्नत रेंज संस्करण कितनी दूरी तक लक्ष्य को भेद सकता है? कितनी दूरी तक? 45 किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि डीआरडीओ द्वारा उड़ीसा तट पर, डीआरडीओ द्वारा उड़ीसा तट पर, आगे बढ़ते हैं क्या लिखा गया, डीआरडीओ द्वारा उड़ीसा तट पर सफलतापूर्वक दागे गए परमाणु सक्षम अग्नि पी मिसाइल परीक्षण के नए संस्करण की स्ट्राइक रेंज क्या है? स्ट्राइक रेंज क्या है? तो ध्यान रखना यहाँ पे सही आंसर बनेगा 1000 किलोमीटर से 2000 किलोमीटर। ठीक है, भारतीय वैज्ञानिकों ने M A C S M S C S fourteen zero seven, M S C S fourteen zero seven नाम के किस फसल की नई किस्म को विकसित किया? ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा सोयाबीन। सोयाबीन की एक नई किस्म है ये। किस राज्य सरकार ने खरपतवार नाशक ग्लाइसोफेट पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है? ग्लाइसोफेट, ग्लाइफोसेट, सॉरी, ग्लाइफोसेट पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया किस राज्य ने? तो ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, तेलंगाना। ठीक है, तेलंगाना। डिप्कोवैन क्या है? डिप्कोवैन क्या है? तो डिप्कोवैन एक तरह का एंटीबॉडी पहचान आधारित किट है, सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन, किसने इमारतों में स्वतः जलवायु नियंत्रण के लिए स्मार्ट विंडो सामग्री विकसित की है? स्मार्ट विंडो सामग्री को विकसित किया, ऑप्शन ए होगा आईआईटी गुवाहाटी। आईआईटी गुवाहाटी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि किसने एरोइजिन के लिए क्रिटिकल नियर एजो एजेटोमल फोर्जिंग टेक्नोलॉजी विकसित किया? फोर्जिंग टेक्नोलॉजी को विकसित किया है किसने? तो डीआरडीओ ने, ध्यान रखना है डीआरडीओ। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट वन है कि डीआरडीओ की किस संस्था ने मिसाइल हमलों के खिलाफ नौसेना के जहाज़ों की सुरक्षा हेतु एक उन्नत चौफ प्रौद्योगिकी को विकसित किया? एक उन्नत चौफ प्रौद्योगिकी को विकसित किया किसने? तो यहाँ पे सही आंसर हमारा बन जाता है ऑप्शन बी, रक्षा प्रयोगशाला जोधपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमेरिका के किस मिशन ने पहली बार मंगल के वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड को शुद्ध करके सांस लेने योग्य ऑक्सीजन में बदल दिया? तो परसिवरेंस रोवर, बी को टिक करेंगे। अगला पॉइंट्स, किस देश ने आर्कटिक की जलवायु और पर्यावरण की निगरानी हेतु अपना पहला सैटेलाइट आर्कटिक डी, आर्कटिक डी सफलतापूर्वक लॉन्च किया? आर्कटिका डी है, किसने लॉन्च किया? तो सही आंसर हो जाएगा रूस। किसने स्टारशिप एस एन टेन रॉकेट का सफल परीक्षण किया? स्टारशिप एस एन टेन को सफल परीक्षण किया किसने? स्पेस एक्स ने, स्पेस एक्स ने। अगला प्रश्न, किसने अभिवृत्तिक अभिवृत्तिक भिन्नता के अध्ययन हेतु स्वदेश निर्मित sounding rocket R H five zero five six zero launch किया? किसने लॉन्च किया? तो इसे इसरो ने लॉन्च किया। किस देश में स्टारडस्ट स्टारडस्ट 1.0 लॉन्च व्हीकल को लॉन्च किया गया?
अब ये कहाँ पे लॉन्च किया गया? अमेरिका में। अमेरिका में, इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि दुनिया का पहला अत्यधिक ऊंचाई वाला छद्म उपग्रह किसके द्वारा विकसित किया गया? अत्यधिक अत्यधिक ऊंचाई वाला छद्म उपग्रह किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो यहाँ पे correct answer HAL, Hindustan Aeronautics Limited correct होगा। अगला प्रश्न, किस देश ने anti tank guided missile Helina Dhruvastra का सफल परीक्षण किया? हेलिना ध्रुवस्त्र का सफल परीक्षण किया किसने? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बन जाता है ऑप्शन ए भारत। भारत। नासा के मार्स 2020 मिशन के मार्गदर्शन, नेविगेशन और नियंत्रण संचालन का नेतृत्व करने वाले भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक का नाम बताइए। तो इनका नाम क्या है? स्वाति मोहन। स्वाति मोहन। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय किस मोबाइल एप्लीकेशन के मूल्यांकन को प्रभावित करने के लिए तैयार है? ऑप्शन बी उमंग। उमंग यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, कौन सा देश अंतरिक्ष में कचरे की समस्या से निपटने के लिए 2023 तक दुनिया का पहला लकड़ी से बना अंतरिक्ष उपग्रह लॉन्च करने की घोषणा की है? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसने केवीआईसी द्वारा विकसित वादिक प्राकृतिक पेंट को लॉन्च किया? नितिन गडकरी ने लॉन्च किया, ध्यान रखना है। किसने भारतीय सेना के साथ मिलकर के भारत की पहली स्वदेशी मशीन पिस्टल अस्मी अस्मी विकसित किया? पिस्टल अस्मी को विकसित किया किसने? तो यहाँ पे सही आंसर बनता है डीआरडीओ ने। डीआरडीओ ने भारतीय सेना के साथ मिलकर के। उड़ीसा के तट से किस वेपन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया? किस वेपन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया? साव, साव का परीक्षण किया गया। किसने उड़ीसा के एकीकृत परीक्षण रेंज से आकाश एनजी, आकाश एनजी का मतलब न्यू जनरेशन, एनजी का मतलब न्यू जनरेशन, मिसाइल के परीक्षण प्रक्षेपण का आयोजन किया। किसने किया? तो डीआरडीओ ने। स्पेस एक्स ने एक रॉकेट से कितने सैटेलाइट लॉन्च किया हाल ही में? ये जो कि एक रिकॉर्ड बनाया गया। ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, 143, ठीक है, 143। किस देश ने परमाणु संचालित कृत्रिम सूर्य को सफलतापूर्वक सक्रिय किया? कृत्रिम सूर्य को सफलतापूर्वक सक्रिय किया किसने? चाइना ने, ठीक है, चाइना यहाँ पे करेक्ट होगा। किस आईआईटी में शोधकर्ता ने ऐसी नवीन सामग्री विकसित की है जो कि नम हवा से पानी उत्पन्न कर सकता है? नवीन हवा से पानी उत्पन्न कर सकता है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर बन जाएगा भारतीय प्रौद्योगिकी संस्था गुवाहाटी, आईआईटी गुवाहाटी, ये ध्यान रखिएगा, आईआईटी गुवाहाटी करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहे हैं, किस देश का चांग ई फाइव यान चंद्रमा की सतह से पत्थर और मिट्टी के नमूने लेकर पृथ्वी पर लौट आया है? तो नाम से ही क्लियर हो गया होगा कि ये किस देश का यान हो सकता है, चाइना का, ठीक है, चाइना का। अगला क्वेश्चन की केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा उन्नत हाइपरसोनिक विंड टनल परीक्षण सुविधा का उद्घाटन कहाँ पर किया गया?
इसका उद्घाटन किया गया हैदराबाद में, हैदराबाद, राइट। नेक्स्ट वन देखिए, नेक्स्ट वन है कि ब्रिटेन में दिसंबर 2020 में चर्चा में आया नोवेल कोरोना वायरस के नया वेरिएंट का नाम क्या है? नया वेरिएंट का नाम क्या है? इसका नाम है B one dot one dot seven, ध्यान रखना है। रक्षा अनुसंधान विकास संगठन परीक्षण ने पिनाका के उन्नत संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। तो पिनाका एक प्रकार का क्या है? पिनाका एक प्रकार का रॉकेट प्रणाली है, बी को टिक करेंगे, रॉकेट प्रणाली। अगला क्वेश्चन, वर्जिन हाइपरलूप ने किस देश में 500 मीटर डे, डेवलप टेस्ट फैसिलिटी में हाइपरलूप पॉड में पहला मानव परीक्षण सफलतापूर्वक किया है? ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी का आखिरी क्वेश्चन है, किस देश ने उच्च आवृत्ति वाले टेराहर्ट्ज स्पेक्ट्रम का उपयोग करके अंतरिक्ष से संचार का परीक्षण करने के उद्देश्य से कक्षा में यू ए एस टी सी उपग्रह यानी स्टार एरा ट्वेल्व नाम से दुनिया का पहला सिक्स जी उपग्रह सफलतापूर्वक लॉन्च किया? किसने? तो ये चाइना ने लॉन्च किया। तो देखिए, आशा करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा और ये वीडियो काफ़ी छोटा था क्योंकि इसमें जो क्वेश्चंस दिए गए थे 50 क्वेश्चंस ही हैं विज्ञान और प्रौद्योगिकी से। और आशा करते हैं कि इससे पहले के बाकी के जो मैंने 3 से 4 पार्ट अपलोड किए आपने उसको देख लिया होगा। राष्ट्रीय घटना, अंतर्राष्ट्रीय घटना, आर्थिक सम्मान, ये सभी चीज़ें मैंने अलग-अलग वीडियो में कवर किया, आप उनको देख लीजिए। प्लेलिस्ट बना हुआ है, प्लेलिस्ट में चेकआउट कर सकते हैं। और रही बात PDF की, तो इसका PDF आपको टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा, जैसे पहले के PDF को डाला गया। तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखें, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.